So good afternoon friends, welcome to my channel EDWARD's WING and KAS Mains के ऊपर जो कोर्ट केस चल रहा था आपको पता है उसकी judgement जो है वो आनी बाकी थी। काफ़ी टाइम से जो judgement नहीं आ रही थी। 16 तारीख को जो है आखिरी इसकी हियरिंग हुई थी, उसके बाद judgement जो है रिज़र्व कर दी गई थी और आज जो है लगभग 15 दिन जो है, 15 दिन से भी ज़्यादा का वक्त जो है होने को आया था, अभी तक judgement जो है डिलीवर नहीं की गई थी। लेकिन आज फाइनली कोर्ट की तरफ से जो है judgement जो है डिलीवर कर दी गई है। इसके ऊपर की जो ऑफिशियल ऑर्डर कॉपी है वो अभी तक नहीं आई है, बट सोर्सेज का मैं बता दूं तो कोर्ट की, हाई कोर्ट के अंदर दो वकील हैं, उनके द्वारा जो है ये खबर जो है बताई गई है। इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है, खबर बिल्कुल सही है। एंड क्या judgement आई है बिल्कुल मैं आपको बताता हूँ। ऑर्डर कॉपी ऑल्दो नहीं है, मैं आपको ज़ुबान से ही बता देता हूँ क्या हुआ कि सबसे पहले तो जो कोर्ट केस था उसको डिसमिस कर दिया गया है, यानी बिल्कुल जो एलिगेशंस लगी गई थी पीएससी के ख़िलाफ़, जो एलिगेशन जितनी भी एलिगेशंस लगाई गई थी उन सबको डिसमिस कर दिया गया। कोई भी जो है उसमें फैक्ट नहीं पाया गया, जो चीज़ चल रही थी वो एज it is सही थी। ओके, तो पीएससी के फेवर में जो है ये फ़ैसला सुनाया गया है और पीएससी को कोई भी नुकसान नहीं है। पीएससी जो है अब जैसा जो बच्चे सिलेक्ट हुए थे ऑलरेडी 4400 के अराउंड अराउंड उन बच्चों के साथ जो है मेंस मेंस जो है अब उसको करवा सकती है। एंड दूसरा एक और चीज़ है कि इस पूरी प्रोसेस में जो पैसा लगा है लगभग पचास हज़ार रुपये के आसपास जो है खर्चा जो हुआ है इस कोर्ट केस को इनिशिएट करने में, उसकी प्रोसीडिंग वगैरह में, उस पचास हज़ार रुपये की जो कॉस्ट होगी वो कॉस्ट जो है वो पिटिशनर्स को चुकानी पड़ेगी। एक हम कह सकते हैं कि पनिशमेंट के तौर पर कि वक्त जो ज़ाया किया गया एंड प्रोसेस ज़ाया की गई, जो बच्चों को मेंटली हैरेस किया गया, जो बच्चे सिलेक्टेड थे कहीं ना कहीं वो बच्चे एग्ज़ाम देने पहुंच गए थे एंड आखिरी वक्त में जाकर जो है इस केस की वजह से जो नुकसान झेलना पड़ा है उसकी वजह उसकी ही एक किस्म के हम कह सकते हैं कि पेनल्टी जो है बच्चों के ऊपर डाली गई है। टोटल पचास हज़ार रुपये का अमाउंट है जो कि इन पिटिशनर्स के को जो है वो पे करना है। इसमें से पच्चीस हज़ार जो है इनको वो JKPSC को पे करना पड़ेगा, जो JKPSC का खर्चा हुआ है इस केस को चलाने में, और पच्चीस हज़ार रुपये जो है इसमें से वो इनको वेलफेयर फंड रहता है एक, उस वेलफेयर फंड में जो है वो कंट्रीब्यूट करने पड़ेंगे। तो पचास हज़ार रुपये का जुर्माना भी एक किस्म का हम कह सकते हैं लगा हुआ है। इनडायरेक्टली हम जुर्माना कह सकते हैं, डायरेक्टली जो हम कह सकते हैं कि केस की कॉस्ट जो है वो उनके ऊपर डाली गई है, जो भी खर्चा हुआ है केस में वो उनके ऊपर डाला गया है। बाकी जो है केस डिसमिस हो चुका है। ऑर्डर कॉपी जो है वो भी आपको शाम तक मिल जाएगी। ऑर्डर कॉपी जब आएगी वो भी हम जो है अपलोड कर देंगे। बाकी खुशखबरी है बच्चों के लिए, बिल्कुल जिन बच्चों का मेंस है, जिन्होंने क्वालिफाई किया था उनके लिए खुशखबरी है। बाकी अब मेंस जो है होगा कब होगा ये सब जो है अब JKPSC के ऊपर जो है जिम्मेदारी बन जाती है। रमज़ान का महीना भी है, शायद उसको कंसिडर अगर किया जाएगा तो मे बी डिले हो भी सकता है अभी एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाने में, लेकिन अगर पीएससी चाहेगी तो रमज़ान के बीच भी जो है मेंस जो है वो लिए जा सकते हैं। और अगर ऐसा होगा तो जल्दी जो है आपको आपकी डेट शीट जो है फिर से जो है आपकी रिवाइज डेट शीट वो जल्दी देखने को मिल सकती है। तो बहरहाल जो भी होगा वो JKPSC की साइट पर जो है आपको कम्युनिकेट कर दिया जाएगा, हम भी आपको बता देंगे जब भी जो jkpsc की तरफ से डेट शीट अगर आएगी तो ठीक है। वो बात की बात आज में फ़िलहाल जो है यही है कि आप इंजॉय कीजिए, केस जो है वो डिसमिस हो गया। Okay, no more hurdle.